नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ दिग्गज एक कंपनीज के बारे में। एक्चुअली देखा जाए एक फाइनेंस कंपनी के बारे में, जो देखा जाए तो एक एनबीएफसी है, मतलब नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है। तो इस बैंक के बारे में बात करूँगा क्योंकि कंपनी का जो परफॉर्मेंस है उसके बारे में जरूर बात करूँगा। साथ ही साथ कंपनी के टेक्निकल चार्ट पैटर्न के बारे में बात करूँगा क्योंकि कंपनी जिस तरीके से इस खराब सिचुएशन में, मतलब मार्केट के खराब सिचुएशन में जिस तरीके से इस कंपनी के ऊपर प्रेशर है और करीबन 20% तक गिरावट देखने को मिला। तो अभी फिलहाल के लिए बहुत सारे दोस्त ने कमेंट किया, सर क्या अभी इस कंपनी से निकल जाना चाहिए? तो उसके ऊपर मैं बात करूँगा और वीडियो को पूरा देखिए तभी आपको सारे डिटेल्स मिल जाएगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि आपको daily basis stock market information and update चाहिए तो इस चैनल में बने रहिए। तो चलो देख लेते हैं एक एक करके सारे डिटेल्स के बारे में। तो सबसे पहले मैं कंपनी के नॉर्मल चार्ट पैटर्न के ऊपर चला जाता हूँ, उसके बाद मैं टेक्निकल चार्ट पैटर्न एक एक करके आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पे देखिए नॉर्मल चार्ट पैटर्न के ऊपर चला आया हूँ, आप खुद ही देख लीजिए वन डे के चार्ट पैटर्न के हिसाब से यहाँ पे देखिए कंपनी किस तरीके से पिछले दिनों में करीबन साढ़े चार परसेंट, साढ़े चार परसेंट आप बोल सकते हैं, सॉरी साढ़े तीन परसेंट तक आप बोल सकते हैं गिरावट देखने को मिला। देखिए मार्केट गिरावट हुआ, उसके बाद रिकवरी किया था, फिर से देखिए शार्प फॉलिंग, तो इतना ज़्यादा फॉलिंग हो रहा है। आप खुद ही देख लीजिए, पाँच दिन का चार्ट पैटर्न ओपन कर दूँ तो पाँच दिन में देखिए, पाँच दिन में करीबन पाँच परसेंट तक नेगेटिव रिटर्न आपको दिया और एक मंथ में तो कंपनी इलेवन परसेंट तक नेगेटिव रिटर्न आपको दिया और सिक्स मंथ में करीबन करीबन आप देखेंगे तो एटीन परसेंट निगेटिव रिटर्न आपको दिया। उसके बाद आप एक साल की चार्ट पैटर्न ओपन कर दो तो एक साल में कंपनी थर्टी टू परसेंट का आपको लॉसेस दिया। थर्टी टू परसेंट का लॉसेस मतलब आप सोच ही लीजिए, आप मान के चलिए इस कंपनी के ऊपर एक लाख रुपया निवेश करके रखे थे और आपका अभी फंड हो गया करीबन करीबन सेवेंटी के, मतलब सत्तर हज़ार रुपया हो गया। तो इतना एग्रेसिवली कंपनी लॉस आपको दे रहा है, तो क्या इस कंपनी के आ, माल बेचना चाहिए, क्या माल यहाँ पे आ, टोटली बेच देना चाहिए, उसके बारे में बात करूंगा। उससे पहले पाँच साल भी देखिए, पाँच साल में भी losses eighteen percent. Maximum chart pattern open कर दो तो मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखेंगे तो three hundred eighty five percent का प्रॉफिट। देखिए कंपनी कितना सादा मतलब अच्छा खासा रैली दिखा रहा था, उसके बाद किस तरीके से कंपनी का गिरावट स्टार्ट हो गया। देखिए सबसे पहले मैं एक बात आपको बताना चाहता हूँ, जो बात मैं पहले आपको दिखाना चाहता हूँ, चलो देख लीजिए। देखिए फाइनेंशियल इंडस्ट्रीज मतलब फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट जो इंडस्ट्रीज है उनमें देखा जाए जो लीडर है, देखिए दो तरीके मछली होते हैं, एक बड़ा मछली और एक छोटा मछली। देखिए मेरा प्रेजेंटेशन शायद खराब होगा, फिर भी आप देख लीजिए। देखिए बड़ा मछली जो है वो है फाइनेंशियल का जो दिग्गज company Bajaj finance, Bajaj Finserv, SBI card, सबसे बड़ा कंपनी आप बोलेंगे तो बजाज फाइनेंस, बजाज फिनसर्व, जो मार्केट को पूरा का पूरा कैप्चर करके रखा है। देखिए बड़ा मछली मार जिस जिस तरीके से जगह को कैप्चर करके रखते हैं और जो खुद का जो जो पावर है उसको दिखाता है सेम टू सेम। यहाँ पे जो छोटा मछली है वो देखिए Mahindra and Mahindra finance, H D F C finance, इस तरीके से कुछ फाइनेंस आपको देखने को मिलेगा।
जो एक्चुअली देखा जाए तो यहाँ पे छोटा मछली का परफॉर्मेंस यहाँ पे टोटली प्रेशर में रहते हैं, हमेशा प्रेशर में रहते हैं, क्योंकि देखिए बड़ा मछली अगर मार्केट कैप्चर कर लेंगे तो छोटा मछली वहाँ पे कैप्चर करने के लिए उसको बहुत बहुत एफर्ट देना पड़ेगा। तो इसलिए सबसे ज़्यादा प्रेशर इस टाइप कंपनी में देखने को मिलता है। तो मैं, मेरे कहने का मतलब यही है कि छोटा कंपनी को टाइम लगता है, छोटा कंपनी को काम करने के लिए टाइम लगता है और इस तरीके से अगर मार्केट में ऑल ओवर इंडिया में नहीं, ऑल ओवर वर्ल्ड मार्केट में अगर प्रेशर रहे तो छोटा कंपनी के ऊपर तो सबसे ज़्यादा प्रेशर क्रिएट हो ही जाता है। तो क्या इस कंपनी के ऊपर रहना चाहिए, क्या इस कंपनी से कंपनी के माल बेच देना चाहिए? तो उसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पे बात करने से पहले कंपनी का डिटेल्स आपको सम, समझना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं कंपनी के डिटेल्स के ऊपर आ चुका हूँ। यहाँ पे देख सकते हो Mahindra and Mahindra financial services company है। एक्चुअली देखा जाए कंपनी एक एनबीएफसी है, मैं एक बार लिखना चाहता हूँ, मतलब नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी। तो इस कंपनी के ऊपर उतना ज़्यादा मार्केट कैपिटलाइजेशन कंपनी का नहीं है, सत्रह हज़ार करोड़, एक स्मॉल कैप टाइप कंपनी आप बोल सकते हैं। कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन उतना भी खास नहीं है। कंपनी के पास जो शेयर है वो 123 करोड़ का टोटल शेयर्स है और पी रेशियो 31 है और कंपनी का पीबी रेशियो बहुत लो लेवल में देखने को मिला। फेस वैल्यू दो रुपये है, मतलब कंपनी स्प्लिट भी कर चुके हैं। कंपनी डिविडेंड उतना अच्छा खासा नहीं दिया, 58.58% का डिविडेंड कंपनी दे चुके हैं। कंपनी का एनुअली जो प्रॉफिट है वो देखिए three thousand sorry three hundred crore है और कंपनी के प्रोमोटर के पास 52% होल्डिंग है। ईपीएस मतलब अर्निंग पर शेयर के बारे में बात करें तो 4.35% का अर्निंग मतलब ईपीएस है। सेल्स ग्रोथ, कंपनी का जो सेल्स ग्रोथ है वो 2.93% का सेल्स ग्रोथ है। रिटर्न ऑफ इक्विटी के बारे में बात करें तो 2.58% का रिटर्न ऑफ इक्विटी है और रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड के बारे में बात करूँ तो 7.15। अ, इसका देखिए return of equity and return of capital employed बहुत लो लेवल रेंज में काम कर रहा है और कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ 63% डाउन हो चुके हैं। तो इस बात को तो आपको जरूर ऑब्जर्व करना होगा, क्योंकि देखिए कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ अगर धीरे-धीरे कम होते जाएंगे तो कंपनी के लिए बड़ा बड़ा प्रेशर देखने को मिलेगा। देखिए कंपनी के हाथ में मार्जिन उतना नहीं बचेगा तो कंपनी काम कैसे करेगा। फिर भी देखिए इस कंपनी का जो परफॉर्मेंस है, तो देखा जाए तो कंपनी का जो परफॉर्मेंस है उसके बारे में बात करूँ तो कंपनी देखिए सेल्स भी कितना शानदार किया है, अच्छा खासा सेल्स को ग्रोथ करते रहते हैं। कंपनी का एक्सपेंस भी उतना ज़्यादा नहीं है जिस तरीके से कंपनी का सेल्स होते हैं। हाँ, कंपनी को इंटरेस्ट भी पे करना पड़ता है, कंपनी सॉरी यहाँ पे इंटरेस्ट पे किया और उसके बाद एक्सपेंस भी देख लीजिए, एक्सपेंस भी उतना उतना ज़्यादा एक्सपेंस कंपनी नहीं करते हैं। मगर कंपनी का इंटरेस्ट ज़्यादा पे करना पड़ रहा है क्योंकि कंपनी के पास कर्जा भी ज़्यादा है। तो इसीलिए देखिए कंपनी के हाथ में प्रॉफिट तो होते हैं मगर उतना ज़्यादा रिकवरी जैसा प्रॉफिट नहीं देखने को मिला। मतलब हर साल में कंपनी को प्रॉफिट का परसेंटेज थोड़ा-थोड़ा करके बढ़ाना चाहिए था। तो यहाँ पे परसेंटेज जो देखने को मिला उतना ज़्यादा परसेंटेज मुझे प्रॉफिट के हिसाब से अभी फ़िलहाल के लिए देखने को नहीं मिला। फिर भी कंपनी देखिए ठीक-ठाक परफॉर्मेंस यहाँ पे कर रहा है, कंपनी प्रॉफिट तो जरूर कर रहा है। हाँ, यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी का सेल्स ग्रोथ ज़बरदस्त है, प्रॉफिट ग्रोथ ऑब्वियसली नेगेटिव में है, रिटर्न ऑफ इक्विटी तो मैं पहले ही बता चुका हूँ एक एवरेज लेवल में है। तो कंपनी आपको क्या दिया वो देखना चाहिए। 10 साल में ऑब्वियसली पाँच परसेंट का रिटर्न दिया, 5 साल, 3 साल, 1 साल, हर साल में कंपनी आपको लॉसेस दे रहा है। क्या अभी आ, इस इतना लॉसेस में आपको क्या स्टॉक कट करना कर दे, मतलब स्टॉक को सेल कर देना चाहिए? तो देखिए कंपनी का रिजर्व पहले आपको देखना चाहिए। कंपनी का रिजर्व जो है वो एग्रेसिवली हर साल में बढ़ते जा रहा है। और आप, आप एक यहाँ पे कर्जा भी देख लीजिए, कंपनी के पास जो कर्जा है वो भी देख लीजिए, 62,000 करोड़, 65,000 करोड़ इस तरीके से कुछ कर्जा फिलहाल के लिए दिखा जा रहा है। और एक चीज़ मैं यहाँ पे जरूर कहूँगा, देखिए अगर कंपनी खराब होते, अगर कंपनी खराब होते तो कंपनी के ऊपर F I S, D I S तो अभी फिलहाल के लिए 19% 15% होल्डिंग नहीं रखता। पब्लिक यहाँ पे ज़्यादातर माल उठा मतलब उठा लेते, क्योंकि पब्लिक को इस तरीके से कंपनी चाहिए होते हैं। क्योंकि फिर भी देखिए कंपनी अच्छा खासा परफॉर्मेंस जरूर कर रहा है, जरूर कोशिश कर रहा है। जो बड़ा मछली है उसको टक्कर देने के लिए नहीं, वो खुद को आगे ले जाने के लिए यहाँ पे कोशिश कर रहा है। मगर देखिए आप, आप देखेंगे तो, अ, जो समुद्र है उसमें जो बड़ा मछली रहते हैं उसके साथ पंगा लेने के लिए छोटा मछली कभी नहीं ले जाते। उसको सिर्फ बचना है, उसको आगे जाना है, उसी के ऊपर सोचते रहते हैं। और बड़ा मछली हमेशा यही सोचते रहते हैं कि मार्केट मतलब, अ, मार्केट के ऊपर कैसे कैप्चर करूँ और छोटा मछली को कैसे खा लूँ। तो इसी, इसीलिए छोटा कंपनी को आप छोटा मत समझिए, वो भी एक बम भी बन सकते हैं फ्यूचर के लिए। तो मुझे लगता है इस कंपनी फ्यूचर के लिए अच्छा खासा एक बम बन सकते हैं, क्योंकि कंपनी का कुछ पॉजिटिविटी तो मुझे जरूर दिखता है, क्योंकि कंपनी का क्वार्टर बेसिस भी आप देखेंगे तो हर क्वार्टर में कंपनी का प्रॉफिट जरूर नज़र में आएगा। हाँ, बीच में थोड़ा एक दो बार लॉसेस किया, मगर हर साल में लॉसेस नहीं किया, तो साल भर की परफॉर्मेंस में कभी भी लॉस नहीं किया। क्वार्टर में लॉसेस हो ही सकता है, क्योंकि कोरोना के सिचुएशन में बहुत सारे बिजनेस का तो प्रॉब्लम इशू हो गया था, तो इसलिए इस कंपनी के ऊपर भी थोड़ा सा प्रॉब्लम इशू हो सकता है। तो महिंद्रा महिंद्रा फाइनेंशियल जो सर्विसेज है इसके बारे में बात करें तो कंपनी फिलहाल के लिए बहुत छोटा है और कंपनी के, अ, जो, जो अभी तक फिलहाल के लिए जो देखिए प्रॉफिट ग्रोथ भी कंपनी करते आए हैं, 700 करोड़ का प्रॉफिट किया, कंपनी के हाथ में कैश भी अच्छा खासा है, तो कुछ चीज़ पॉजिटिव में है, तो इसलिए मैं इस कंपनी के ऊपर पॉजिटिविटी जरूर दिखता हूँ। तो अभी देख लेते हैं कंपनी का टेक्निकल चार्ट पैटर्न के बारे में, क्या अभी इस कंपनी और कितना गिर सकते हैं और कौन सा लेवल के बाद कंपनी रीबैक कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं चार्ट पैटर्न के ऊपर आ चुका हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं महिंद्रा एंड महिंद्रा फाइनेंस इक्विटी स्टॉक में ओपन करके रखा, मैं वन डे का कैंडल ओपन करके रखा आपके सामने। तो यहाँ पे देखिए एक ट्रेंड लाइन यहाँ पे मैं ड्रॉ करके रखा। देखिए पहले अब मैं एक बार डिस्क्लेमर जरूर देना चाहता हूँ, ये मेरा खुद का एनालिसिस है, मैं खुद एनालिसिस करके काम करता हूँ। तो इस एनालिसिस को देखकर आप कल जाके निवेश मत कर दीजिएगा, सेलिंग मत कर दीजिएगा, बाइंग मत कर लीजिएगा। आप पहले स्टडी करिएगा, उसके बाद आपको लगे हाँ उसमें काम करना चाहिए तो काम कर सकते हैं। देखिए मैं कोई यहाँ पे रिकमेंडेशन नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ आपको मैं एक एजुकेशन पर्पस में आपको ये सारा चीज़ दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैं ट्रेंड लाइन एक ड्रॉ करके रखा, उस लेवल को यहाँ पे देखिए ब्रेक किया और वो भी ब्रेक जो हुआ मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ। अच्छा खासा वॉल्यूम लेकर ब्रेक किया, अच्छा खासा वॉल्यूम लेकर ब्रेक किया। इसका मतलब अभी भी सेलिंग प्रेशर इस कंपनी के ऊपर बहुत ज़्यादा है। मुझे लगता है नेक्स्ट जो लेवल रहेगा वो बहुत बड़ा लेवल रहेगा और वो भी 110, 110 इस लेवल तक कंपनी आ सकते हैं। मैं एक बार फिर से लिखना चाहता हूँ, अभी फिलहाल का जो सिनेरियो है वो 140 रुपीज़ आप बोल सकते हैं, अभी इस रेंज में काम कर रहे हैं। कंपनी फिर से इस लेवल तक, यहाँ पे जो लेवल आपको मैं बताया हूँ इस लेवल तक कंपनी आ सकते हैं। कंपनी 110 इस लेवल तक आ सकते हैं। देखिए आएगा का नहीं आएगा आप खुद ही आपको पता चलेगा। और इस लेवल को मुझे लगता है जिस तरीके से एग्रेसिवली सेलिंग हो रहा है, जिस तरीके से एग्रेसिवली माल बेचा जा रहा है, और वो भी फाइनेंस सेक्टर के ऊपर सबसे ज़्यादा प्रेशर रहते हैं। अगर ऑल ओवर वर्ल्ड के फाइनेंशियल के प्रॉब्लम्स के ऊपर इफेक्ट पड़े तो, क्योंकि आप खुद ही जानते हैं क्रूड ऑयल का प्राइस कितना बढ़ रहा है, नेचुरल गैस का प्राइस कितना बढ़ रहा है, तो इसलिए फाइनेंशियल के ऊपर तो इफेक्ट पड़ेगा ही पड़ेगा। तो फिर भी आप और एक चीज़ ज़रूर बता दूं, यहाँ पे जो अमेरिका के जो मतलब जो इंटरेस्ट रेट है वो भी इस मार्च मंथ में बढ़ाने वाला है, तो और भी ज़्यादा प्रेशर इंडिया मार्केट में ज़रूर देखने को मिलेगा। तो मुझे लगता है और एक शार्प फॉल आपको यहाँ पे ज़रूर देखने को मिल सकता है। तो आपको क्या करना चाहिए, अगर इस लेवल तक आए उस उसके तक अभी तक इस लेवल तक आपको होल्ड करना चाहिए। इस लेवल तक आए तो फिर से आप बाइंग कर सकते हैं, क्योंकि इसके बाद सपोर्टेड जोन उतना नहीं है। तो मुझे लगता है इस लेवल एक स्ट्रॉन्ग लेवल है, तो इस लेवल तक आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। आप फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं और जितने सारे दोस्त पहले से बाई करके रखा तो ऑब्वियसली आप थर्टी, थर्टी, फोर्टी परसेंट तक, आप फोर्टी परसेंट, थर्टी से फोर्टी परसेंट तक आपका रिकवरी हो चुके हैं, मतलब लॉसेस चल रहा है, तो एक एवरेज आप लेवल यहाँ से कर सकते हैं। फिर भी देखिए मैं स्टडी पर्पस में आपको बता रहा हूँ, आप प्लीज़ एग्रेसिवली आपको स्टडी करना होगा, उसके बाद निवेश करने के लिए सोचिए। आशा करता हूँ सारा जानकारी आपको मिल चुका है। तो मेरे वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और अपने ख्याल रखना। Bye bye.